हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. CTET की ऑफिशियल Answer Key दोस्तों आ गई है, लेकिन छात्रों को बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है Answer Key मिलाने में। छात्र पूछ रहे हैं हम मिलाएं कैसे, ये तो सब आंसर गलत हो रहे हैं। लैंग्वेज में साठ साठ क्वेश्चन के आंसर क्यों दिए गए हैं? आपको दोस्तों सारी जानकारी यहाँ पर मिलेगी, बिल्कुल एग्जैक्ट और एक्यूरेट। लास्ट तक बने रहिएगा, आप भी समझिए और अपने दोस्तों को भी समझाइए कि किस तरह से Answer Key मिलानी है। तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और बस पाँच सेकंड में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आप पूछो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर बारहवीं तक के हों, IIT JEE NEET का हो या CBSE board, UP board, Rajasthan या किसी अन्य State Board का हो। साथ ही साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और साइंस के सभी सवालों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर नौवीं से बारहवीं और IIT JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं और लगभग सभी स्टेट के जो टॉपर हैं यहीं से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इंस्टॉल कर लीजिए Doubtnut app, link description box में दिया गया है। देखिए आपके सामने C TET dot N I C dot in खुला हुआ है, वेबसाइट आपके सामने है। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सुनिए स्टेप बाय स्टेप, कंफ्यूजन कहीं नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आप क्वेश्चन पेपर अपना डाउनलोड कर लीजिए। जिस डेट को आपने परीक्षा दी है उस डेट का आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लीजिए। मान लीजिए कि आपने अपना एग्जाम दिया था तेईस दिसंबर को, ठीक है, तो तेईस दिसंबर सेलेक्ट करिए, पेपर वन या पेपर टू सेलेक्ट करिए, उसके बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करिए और उस डेट का पेपर आप डाउनलोड कर लीजिए। इतना ठीक है, जिस डेट को आपने परीक्षा दी थी उस डेट का आपने पेपर डाउनलोड कर लिया। अब दोस्तों आपको Answer Key डाउनलोड करनी है। यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, रिस्पॉन्स की जो आपने डाउनलोड किया है उसके हिसाब से Answer Key नहीं आया है। जिस डेट का क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करेंगे उस डेट के हिसाब से Answer Key आई है। तो अब आपको दूसरा काम क्या करना है, अपनी Answer Key डाउनलोड करना। उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, पेज को स्क्रॉल करेंगे, सबसे नीचे यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप यहाँ पर लॉगिन होंगे और आप अपना Answer Key लॉगिन होने के बाद डाउनलोड कर लेंगे। इस तरह की Answer Key डाउनलोड होगी। तेईस जनवरी का Answer Key हमारे सामने है। ये मेन पेपर का Answer Key है, यानी कि जो नब्बे क्वेश्चन होते हैं जिसमें सीडीपी, मैथ और इन्वायरमेंट होता है, वो नब्बे क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसमें लैंग्वेज का आपको Answer Key नहीं मिलेगा, क्योंकि लैंग्वेज अलग-अलग स्टूडेंट अलग-अलग सेलेक्ट करते हैं। कोई हिंदी लेता है, कोई इंग्लिश लेता है, कोई संस्कृत लेता है, कोई उर्दू लेता है, तमाम लैंग्वेज होते हैं। बीस टोटल लैंग्वेज होता है सीटेट में। तो आपने ये वाला Answer Key डाउनलोड कर लिया। अब मेन पेपर में देखिए पहला क्वेश्चन क्या है और उसका आंसर आप यहां से मिला लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको अपना रिस्पॉन्स की भी साइड में रखना है। अब जो मेन पेपर आपने डाउनलोड किया, जो क्वेश्चन नंबर एक है जिसका ऑप्शन तीन है, ये ज़रूरी नहीं है कि पहला क्वेश्चन आपके रिस्पॉन्स में भी पहले नंबर पर ही हो, उसके ऑप्शन भी ऊपर नीचे हैं। इसी चीज़ को आपको समझना है। हो सकता है पहला क्वेश्चन आपके रिस्पॉन्स में आठवें पर हो, दसवें पर हो या पंद्रहवें पर हो। तो मेन क्वेश्चन देखिए, उसका आंसर यहाँ से देखिए और फिर अपने रिस्पॉन्स में देख लीजिए कि वो क्वेश्चन कहाँ पर है और जो तीसरा ऑप्शन इसमें दिया गया है वो आपके किस नंबर पर है, क्योंकि रिस्पॉन्स में तो आपका आंसर भी शो हो जाता है। तो इस हिसाब से आपको आंसर मिलाना है, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आपके रिस्पॉन्स से यदि आप ये वाला Answer Key मिलाएंगे तो सब उल्टा पुल्टा हो जाएगा और आपको लगेगा कि आप तो बिल्कुल 10-20 नंबर 25 नंबर ही पा रहे हैं। तो मेन पेपर का काम हो गया फाइनल। मैं आपको बताता हूं अब लैंग्वेज के बारे में। जैसे मान लीजिए किसी ने संस्कृत लिया हो तो अब यहाँ पर 60 आंसर दिख रहे होंगे 91 से लेकर 150 तक, जबकि संस्कृत के तो आपने 30 ही सवाल किए होंगे या जो भी आपने लैंग्वेज लिया हो, चाहे वो इंग्लिश हो या हिंदी हो। यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये पहले भी होता था जब एग्ज़ाम ऑफलाइन होता था। संस्कृत आपने लैंग्वेज 1 में लिया था या लैंग्वेज 2 में लिया था, इस चीज़ का अब आपको ध्यान रखना है। यदि आपने संस्कृत को लैंग्वेज 1 में लिया था तो आप 91 से लेकर 120 तक संस्कृत मिला लीजिए, और यदि आपने लैंग्वेज 2 में संस्कृत लिया था तो आप 121 से लेकर 150 तक अपना मिला लीजिए, क्योंकि लैंग्वेज आप 1 में भी ले सकते हैं, 2 में भी ले सकते हैं। इस तरह से ये Answer Key जारी हुई है। मान लेते हैं किसी छात्र ने हिंदी लिया था, तो यदि आपने हिंदी लैंग्वेज 1 के रूप में लिया था तो 91 से लेकर 120 तक आप अपना हिंदी मिला लीजिए, और यदि आपने लैंग्वेज 2 में इंग्लिश लिया था तो इंग्लिश वाला भी डाउनलोड आपका होगा, तो इंग्लिश 121 से लेकर 150 तक मिला लीजिएगा। इसी तरह से यदि आपने हिंदी लैंग्वेज 2 में लिया था तो आप 91 से 120 तक अपना हिंदी बिल्कुल भी नहीं मिलाएंगे, आप 121 से लेकर 150 तक अपना हिंदी मिलाएंगे। मिलाएंगे कैसे? जैसे आपने मेन बुकलेट को मिलाया था उस डेट का पेपर डाउनलोड करेंगे, इस Answer Key से मिलाएंगे और फिर देखेंगे कि जो मेन बुकलेट में क्वेश्चन है वो आपके रिस्पॉन्स में किस जगह पर है, इस Answer Key से जो आंसर सही हो रहा है आपके रिस्पॉन्स में किस नंबर पर है। तो थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा। सीटेट ने इस बार आपको मेहनत करा दिया है, तो थोड़ा सा मेहनत करें तभी जाकर आप अपना Answer Key सही सही मिला पाएंगे। और यदि आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है, समझ में नहीं आ रहा है तो छोड़ दीजिए, मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब फाइनली रिजल्ट आएगा तो उसमें आपका जो नंबर है वो शो हो ही जाएगा। मिलाने से ये फ़ायदा होगा कि यदि आप किसी क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं, यदि आपको लगता है कि उसका आंसर गलत दिया है तो आप उस पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। एक बार जब रिजल्ट आ जाएगा तो ऑब्जेक्शन आप नहीं कर पाएंगे। रिजल्ट भी दोस्तों 10 फरवरी से पहले पहले ही जारी हो जाएगा, 7-8 फरवरी के आसपास रिजल्ट जारी होने की पूरी पूरी संभावना है। तो I think अब आप समझ गए होंगे जो सीटेट का एग्जाम दे रहा है, सीटेट का क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, तो इस चीज़ को समझना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। समझ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर और Answer Key टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूँ। जो भी आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे वो मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। आप समझ गए हो तो आप अपने दोस्तों को भी समझाइए, क्योंकि बहुत सारे छात्र इसको लेकर परेशान हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.